Hello friends, welcome to DAN Law. आज हम पढ़ने वाले हैं प्रोपोर्शनल, प्रोग्रेसिव, रेग्रेसिव और डी रेग्रेसिव टैक्सेशन क्या होता है। ये जो काइंड्स ऑफ टैक्सेस जो बताए गए हैं on the basis of rates, तो इसके बारे में आज पढ़ने वाले हैं, ठीक है। So on the basis of rates there are four types of taxes. Rate के हिसाब से जो यहाँ पे टैक्सेस का जो प्रकार यहाँ पे बताया गया, चार तरह के टैक्सेस बताए गए हैं, जो कि फर्स्ट वन इज़ है proportional tax, second one is progressive tax, fourth third one is regressive tax and fourth one is degressive tax. Proportional tax पहला है, दूसरा Progressive Tax है, तीसरा Regressive Tax है, चौथा डी Regressive Tax है। सबसे पहले आते हैं Proportional Tax पे। Proportional Tax क्या होता है? Proportional Tax कह रहा है यहाँ पे कि proportional tax implies that the rate of tax does not change with the change in income. So proportional tax तो इतना समझ में आ गया। मान लीजिए ए कोई है, ए क्या कर रहा है, ये ए जो है वो दस हज़ार रुपये कमाते हैं और जो बी है वो बीस हज़ार रुपये कमाते हैं, ठीक है। सो ये दोनों का जो टैक्स रेट, टैक्स जो लगेगा वो टेन परसेंट के हिसाब से ही लगेगा, मतलब टेन परसेंट के रेट से ही लगेगा। ओके, तो इसका जो ग्राफ है वो ऐसे बनेगा। देखिए यहाँ पे इसका जो ग्राफ है वो बनेगा, मान लीजिए वो दस हज़ार कमा रहा है तो टेन थाउजेंड और एक बीस हज़ार रुपये कमा रहा है। सो दोनों का जो टैक्स रेट है ना वो टेन परसेंट के हिसाब से लगेगा। तो इसका ग्राफ कांस्टेंट ये बिल्कुल दिखेगा। मीन्स यहाँ पे क्या है कि चाहे इनकम जितना भी बढ़ जाए टैक्स रेट उतना ही लगेगा। ओके, Proportional Tax का ये फंडा है। Proportional tax implies that the rate of tax does not change with the change in income. Income बढ़ जा रहा है लेकिन टैक्स रेट पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है यहाँ पे। Proportional Tax का यही कहना है। आगे क्या है आगे जानेंगे, लेकिन Proportional Tax में बस ये कह रहा है टैक्स रेट नहीं इंक्रीज होगा, इनकम इंक्रीज होने दो, जितना भी इंक्रीज हो जाए इनकम, टैक्स रेट कांस्टेंट ही रहेगा। मीन्स यहाँ पे कांस्टेंट टैक्स रेट रहेगा, इतना आपको याद रखना है। नाउ Progressive Tax क्या होता है? Progressive tax implies that the rate of tax increase with increase in income. वहां पे क्या पड़े कि इनकम जितना भी बढ़े लेकिन जो टैक्स रेट है वो कांस्टेंट रहेगा सबके लिए, मतलब सबका टैक्स रेट बराबर ही रहेगा उसमें, जिसमें हमने पढ़ा Proportional Tax में। लेकिन Progressive Tax में ऐसा नहीं है। प्रोग्रेसिव टैक्सेशन इसमें यह कहता है कि it implies that the rate of tax increases with increase in income. कोई किसी का इनकम इंक्रीज हो रहा है तो रेट ऑफ टैक्स भी इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। मान लीजिए किसी का इनकम एक लाख है तो एक लाख पे दस परसेंट लग रहा है, तो उसका इनकम अगर दस लाख हो जाता है तो फिफ्टीन परसेंट के रेट से, मतलब इनकम इंक्रीज हो रहा है तो रेट ऑफ टैक्सेशन भी इंक्रीज हो रहा है, जो टैक्स का रेट है वो भी इंक्रीज हो रहा है। जैसे progressive tax is the one where the tax rate increases with taxpayers income and the correct interpretation is that the tax liability for the taxpayer increases with his income.
मान लीजिए कोई दस हज़ार आज कमा रहा है, उसका टैक्स लग रहा है टेन परसेंट के हिसाब से, अगर वो एक लाख कमाता है तो उसका टैक्स ट्वेंटी परसेंट के हिसाब से लग रहा है। तो ये हो रहा है कि जैसे ही इनकम उसका बढ़ रहा है तो टैक्स रेट भी बढ़ रहा है। तो ये Progressive Tax में बताता है कि इसका जैसे ही इनकम बढ़ता है तो वैसे टैक्स रेट भी बढ़ता है। ओके, अब इसका जो स्लैब है, मान लीजिए कि यहाँ पे इसका, इसको अगर ग्राफ पे शो करेंगे तो उसका ग्राफ ऐसे होगा कि मान लीजिए कोई दस हज़ार कमा रहा है तो दस हज़ार पे उसका फाइव परसेंट का टैक्स लग रहा है। अगर कोई बीस हज़ार कमा रहा है तो बीस पर आ, इसका लग रहा है मान लो टेन परसेंट पे, तो इसका जो स्लैब बन रहा है ये ऐसे बन रहा है। मतलब इसको अगर ग्राफ पे शो करें तो ग्राफ पे ही इसका ऐसे बन रहा है, ठीक है। तो ये आप याद रखना कि मतलब यहाँ पे चेंज इन इनकम और चेंज इन टैक्स रेट भी हो जाता है। अगर जैसे ही इनकम इंक्रीज हुआ तो टैक्स पेयर का इनकम अगर इंक्रीज हुआ तो टैक्स पेयर का टैक्स रेट भी इंक्रीज हो जाएगा यहाँ पे, समझ गए। आगे समझते हैं और प्रोग्रेसिव एंड Regressive Tax को देखते हुए यहाँ पे बताया गया है। अब progressive tax is a tax where the tax rate increases with increase in the tax payers income. देखिए प्रोग्रेसिव में मैंने बताया आप ही आपको कि प्रोग्रेसिव में जैसे ही किसी का इनकम इंक्रीज हो रहा है ना, तो इनकम इंक्रीज होते हुए के साथ उसका टैक्स रेट भी इंक्रीज होता है। मान लो कोई आज एक लाख रुपए कमा रहा है, वो एक लाख पे दस परसेंट का टैक्स दे रहा है, तो मान लो कल को दस लाख कमाता है तो दस लाख पे फिफ्टीन परसेंट का टैक्स रेट डिसाइडेड है, तो पंद्रह परसेंट के हिसाब से टैक्स देगा। क्योंकि यहाँ पे Progressive Tax में यही बताया गया है कि किसी का इनकम जब इंक्रीज होगा तो वो टैक्स रेट भी इंक्रीज होगा उसका। ओके, अब यहाँ पे ये बताया है कि here the individual who get high high income pay higher proportion of their income as a tax. Okay, जो अगर हाई इनकम कमा रहा है, जो हाई इनकम अगर कमा रहा है तो हाई इनकम उसके पास आ रहा है तो वो उसका जो टैक्स रेट है वो भी इंक्रीज होगा। On the other hand in the case of regressive tax there is like tax rate decreases with increase in income. Regressive tax में केवल ये बताया गया कि यहाँ पे प्रोग्रेसिव रेग्रेसिव में यही अंतर है कि प्रोग्रेसिव में क्या होता है, इनकम इंक्रीज होता है तो टैक्स रेट भी इंक्रीज होता है, लेकिन रेग्रेसिव में ऐसा नहीं होता। रेग्रेसिव में क्या होता है कि इनकम इंक्रीज होता है तो टैक्स रेट डिक्रीज हो जाता है। Regressive Tax में ये बताया गया है। ओके, अब आते हैं लाइक यहाँ पे बोला गया tax burden of the tax payer also goes up when the tax is progressive. अब जैसे प्रोग्रेसिव का एग्जाम्पल यहाँ पे बताया गया, like an example for progressive taxation is ten percent tax rate for income for rupees two lakh. अगर किसी का इनकम दो लाख है तो उसको टैक्स रेट जो है वो टेन परसेंट है। अगर किसी का इनकम फाइव लाख फाइव लाख है तो उसका जो टैक्स रेट है ट्वेंटी परसेंट बढ़ गया ना। जैसे ही इनकम बढ़ रहा है वैसे ही टैक्स रेट बढ़ रहा है, देख रहे हो जैसे यहाँ पे। तो यहाँ पे किसी का अगर लाइक यहाँ पे थर्टी परसेंट हो रहा है, कोई अगर दस लाख कमा रहा है तो यहाँ पे बताया जा रहा है लाइक इनकम स्लैब आप देख सकते हो। यहाँ पे इनकम स्लैब पे ये बताया गया लाइक कोई अगर कमा रहा है 2.5 लाख से 5 लाख के बीच में तो उसका जो टैक्स रेट है 10 परसेंट है। अगर कोई 5 लाख से 10 लाख के बीच में कमा रहा है तो उसका जो टैक्स रेट है वो 20 परसेंट है। अगर कोई 10 लाख से ऊपर कमा रहा है तो उसका जो टैक्स रेट है वो 30 परसेंट है। तो ये यहाँ पे ये बता रहा है कि किसी का इनकम बढ़ेगा तो टैक्स रेट भी बढ़ेगा, किसी का इनकम बढ़ेगा तो टैक्स रेट बढ़ेगा, किसी का इनकम घटेगा तो टैक्स रेट घटेगा।
ओके, यहाँ पे और भी कहा गया, लाइक यहाँ पे कहा गया ideally the tax system should be progressive, regressive नहीं होना चाहिए, क्योंकि रेग्रेसिव में जैसे कि मैंने बताया था आपको, आगे बताऊंगा अभी कि रेग्रेसिव में क्या होता है कि इनकम जब इंक्रीज होता है किसी का तो टैक्स रेट डिक्रीज हो जाता है। तो प्रोग्रेसिव तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट को रेवेन्यू जनरेट करने में मदद करता है और गवर्नमेंट कहीं ना कहीं टैक्स ज़्यादा कलेक्ट करती है प्रोग्रेसिव में। प्रोग्रेसिव की जो मेरिट्स है वो ये है कि इनकम इनइक्वलिटी दूर करता है जो प्रोग्रेसिव टैक्सेशन है उसमें। सो Progressive Tax में इसका डीमेरिट्स की अगर बात करें तो यहाँ पे सेविंग पे कहीं ना कहीं गलत इम्पैक्ट पड़ता है, प्रभाव पड़ता है। सो द सेविंग पे बहुत गलत प्रभाव पड़ता है। यहाँ पे सेविंग कम होने की वजह से टैक्स रेट क्या होता है, बढ़ता है, तो सेविंग कम होता है यहाँ पे। तो गवर्नमेंट कहीं ना कहीं रेवेन्यू ज़्यादा जनरेट करती है, पर Progressive Tax फार बेटर है Regressive Tax से, क्योंकि रेवेन्यू गवर्नमेंट को चाहिए ही चाहिए किसी न किसी फॉर्म में। अब Regressive Tax को समझते हैं। Regressive Tax क्या होता है? Regressive tax is like regressive tax implies that the rate of tax decrease with the increase in income. जैसे मैंने बताया था पहले आपको, like in the case of regressive tax the tax rate decreases with increase in income and here the tax liability of the taxpayer decreases with increase in his income. Suppose that कोई आज दस हज़ार रुपये कमा रहा है तो उसका टैक्स रेट है फाइव, फाइव परसेंट पे, कोई बीस हज़ार कमा रहा है तो उसका टैक्स रेट सीधे तीन परसेंट पे आ जाता है। मतलब जिसका इनकम जितना ज़्यादा होते जा रहा है उसका टैक्स रेट उतना ज़्यादा कम होते जा रहा है। मतलब इसको ग्राफ से देखो, आप इसको ग्राफ से समझ सकते हो। तो देखो आप यहाँ पे ग्राफ में इसको ऐसे शो करेंगे। मान लो कोई किसी का इनकम फाइव लाख है, ठीक है, वो पाँच लाख कमा रहा है तो वो टैक्स ट्वेंटी परसेंट के रेट से वो टैक्स दे रहा है, ठीक है। और अगर कोई दस लाख कमाता है तो वो कितना टेन परसेंट के रेट से टैक्स दे रहा है। तो आप देख सकते हो इसका जो ग्राफ बन रहा है वो इस ऐसे इस तरीके से बनेगा, समझ गए। इधर इनकम दिखा रहे, इधर रेट ऑफ टैक्स दिखा रहे, जो टैक्स जो वो दे रहा है। ओके, सो इसका ग्राफ इस तरीके से बनेगा, क्योंकि रेग्रेसिव में यही कहा गया है कि कोई भी टैक्स जो होता है वो डिक्रीज होता है। डिक्रीज कब होता है? जब किसी का इनकम इंक्रीज होता है। तो इसको इस तरीके से देखेंगे आगे एग्जाम्पल से, like for example suppose there is a thirty percent tax for rupees two lakh. जो दो लाख कमा रहा है उसको टैक्स तीस परसेंट के हिसाब से दे, दे, देना पड़ रहा है, लेकिन जो पाँच लाख कमा रहा है उसको ट्वेंटी परसेंट के हिसाब से दे, दिया जा रहा है। मतलब जो जितना कमा रहा है उसका टैक्स रेट उतना ही कम होते जा रहा है। जो दस लाख कमा रहा है उसका टेन परसेंट के हिसाब से टैक्स रेट है। तो here the tax liability और the amount of income to be paid. इसका स्लैब से समझो, जैसे ग्राफ ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन तो मैंने बता दिया, अब इसको स्लैब से समझो। जैसे कि कोई देखिए यहाँ पे two point five lakh to five lakh का स्लैब जो है वो थर्टी परसेंट के रेट से है। अगर कोई पाँच से दस लाख के बीच में कमाता है तो उसका ट्वेंटी परसेंट से, जो दस लाख कमाता है उसका टेन परसेंट से।
तो यहाँ पे क्या है कि ये दिखा रहा है कि जिसका इनकम जितना इंक्रीज हो रहा है तो टैक्स रेट उतना ही डिक्रीज हो रहा है। ओके, तो ये है आपका Regressive Tax. अब यहाँ पे एक और है, लाइक वो तो पढ़ेंगे डी Regressive Tax क्या होता है। Like the tax rates may be proportional as well as here the tax rate is same for all slabs of income, and progressive and regressive tax are interpreted in a much broader angle as well. For example, when the tax system gets sizable revenue from low income people, so we can say that the tax system is collectively regressive. Regressive कब बोलते हैं कि मान लीजिए कोई कम पैसा कमा रहा है उससे ज़्यादा टैक्स वसूला जा रहा है। Okay, so ideally tax revenue should come from the rich people to ensure progressiveness. तो Progressive Tax क्या होता है कि रिच पीपल से ज़्यादा टैक्स लेते हैं, मतलब जो जितना कमा रहा है उससे टैक्स उतना ही लगेगा। Okay, so a progressive tax system is a beneficial for the poor people. जो Progressive Tax सिस्टम है वो बेनिफिशियल है किसके लिए? पुअर पीपल के लिए, फॉर पुअर पीपल। देखो यहाँ पे डी Regressive Tax में होता क्या है, यहाँ पे मैं बताता हूँ कि डी Regressive Tax जो है ना, यहाँ पे Progressive Tax और Proportional Tax दोनों का कॉम्बिनेशन होता है, दोनों का एडअप होता है। अब जैसे मैं समझाता हूँ यहाँ पे आपको ग्राफ से, ग्राफ से इसको समझिए। Progressive Tax तो आप समझ ही गए कि Progressive Tax होता क्या है। अब प्रोग्रेसिव में क्या था कि किसी का इनकम इंक्रीज हो रहा है, उसके साथ उसका टैक्स रेट भी इंक्रीज हो रहा था, हो रहा था कि नहीं हो रहा था। अब जैसे कोई एक लाख कमा रहा है तो एक लाख पे उसको फाइव परसेंट पे के हिसाब से टैक्स दे रहा था वो। अगर वही Person अगर वो कमा रहे हैं दो लाख तो उसको देना पड़ रहा है टेन परसेंट के हिसाब से। अगर कोई तीन लाख कमा रहा है तो उसको फिफ्टीन परसेंट के हिसाब से टैक्स देना पड़ रहा है। तो इसका ग्राफ जो बनेगा इस तरीके से बनेगा। ओके, इतना तो समझ में आपको आ गया कि इसका ग्राफ इस तरीके से बनेगा। इसमें प्रोग्रेसिव है, ये प्रोग्रेसिव है, ठीक है। अब प्रोपोर्शनल में क्या पढ़े थे कि किसी का इनकम क्या है कि चार लाख रुपए है, पाँच लाख रुपए है, छः लाख रुपए है। अब क्या है कि यहाँ पे जो रेट उसका जो आ रहा है वो फिफ्टीन परसेंट के हिसाब से ही टैक्स उसको लग रहा है। तो यहाँ पे जो ग्राफ बन जाएगा इस तरीके से बनेगा, इस फॉर्म में बनेगा। ओके, तो आपको एक चीज़ याद रखना, इसका जो बनेगा वो इस फॉर्म में इसका ग्राफ बनेगा। ओके, सो ये आपको समझ में आ गया कि कौन सा था ये, एक बार पीछे देख लेते हैं। So on the basis of rates ये तो समझ में आ गया, जो चार तरह के टैक्सेस यहाँ पे पड़े, proportional, progressive, regressive, degressive. Proportional में जैसे कि पढ़े थे कि वहाँ पे इंप्लाइज करता है कि रेट ऑफ इनकम अगर किसी का इंक्रीज हो रहा है तो टैक्स रेट इंक्रीज नहीं होगा, मतलब कांस्टेंट रहेगा। प्रोग्रेसिव में क्या पढ़े थे, प्रोग्रेसिव में पढ़े थे कि किसी का रेट ऑफ इनकम अगर इंक्रीज हो रहा है, मान लीजिए किसी बंदा का इनकम इंक्रीज हो रहा है तो जैसे ही वो इनकम इंक्रीज हो रहा है तो साथ में उसका टैक्स रेट भी इंक्रीज होगा। चेंज इन इनकम, जो इंक्रीज इन इनकम होगा तो इट इम्पैक्ट करेगा वो किस चीज़ पे, टैक्स रेट पे। ओके, रिग्रेसिव में पढ़े थे, जैसे कि रिग्रेसिव में पढ़े थे कि जो किसी का इनकम इंक्रीज होगा तो टैक्स रेट डिक्रीज होगा सीधे। डी रिग्रेसिव में क्या पढ़े थे, ये कॉम्बिनेशन था किसका, प्रोग्रेसिव और प्रोपोर्शनल का। तो ये क्लियर हो चुका है आज।
So thanks for watching, this is Deepak Nandan signing off.